प्रिय साथियों, आइए चलते हैं इसी श्रृंखला में फिजिक्स के जो हम न्यूमेरिकल्स लगवा रहे हैं पहले चैप्टर के, उसमें ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम सारे जितने भी हैं सब इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन करवा रहे हैं। एक कूलाम आवेश में कितने electron होते हैं, सन 2010 में पूछा गया है, आप देख सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे कि आवेश कितना है। तो आवेश की मात्रा देखेंगे तो ये आवेश हमको दिया गया है केवल और केवल एक कूलाम, तो यहाँ की वन कूलाम, केवल केवल वन कूलाम। आवेश में कितने electron होते हैं, अब देखेंगे आगे। एक एक electron पर आवेश कितना होता है हमें पता होना चाहिए। एक electron पर आवेश, तो एक electron पर आवेश ये होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, इतना होता है। अच्छा, फिर आवेश के क्वांटीकरण से, आवेश के क्वांटीकरण से, आवेश के क्वांटीकरण से क्यों बराबर या नहीं फार्मूला होता है। तो यहाँ से हमें तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है, तो हम एन बराबर फार्मूला एन को रोक लेंगे, ई को इसके अपान में भेज देंगे, यानी क्यू अपान ई हो जाएगा, क्यू बटे ई हो जाएगा। क्यू का मान हमारा कितना है वन कूलाम, ई का मान हमारा कितना है one point six into ten की power minus nineteen coulomb. Coulomb से कूलाम कैंसिल हो गया, करेंगे क्या, आप देखते जाओ देखते जाओ देखते जाओ। यहाँ वन पॉइंट सिक्स है, ये टेन की पावर माइनस नाइनटीन, ये ऊपर ले जाओगे तो ये प्लस का हो जाएगा नाइनटीन। बोलो बोलो बोलो, दशमलव हटाया तो जीरो बढ़ा देंगे क्योंकि एक अंक है, क्योंकि एक अंक है। आप देखते हैं दस बटे सोलह गुणे दस की पावर उन्नीस, तो दो पंचे दस, दो अट्ठी सोलह। आप देखते हैं किस तरीके से इसे सॉल्व करेंगे जल्दी से। पाँच बटे आठ, अब तो भाग जाएगा नहीं, क्या करेंगे इसको हम दशमलव एक जीरो इनको दे देंगे, एक जीरो इनको दे देंगे तो कितने जीरो बचेंगे, उन्नीस जीरो थे, एक जीरो इनको दे दिया, अठारह बचे। अब आठ का भाग हम पचास में लगाएंगे, देखते हैं इधर, तो आठ का पहाड़ा सबको आता है, आठ छंग अड़तालीस बचे दो। आप दशमलव लगा लेंगे तो जीरो बढ़ाएंगे, आठ दूनी सोलह बटे बचे चार, जीरो बढ़ाया तो आठ पंचे चालीस, पूरा पूरा भाग यहाँ पे खल्लास हो गया है। तो उत्तर आपका आ गया है छः दशमलव दो पाँच गुणे दस की घात अठारह। ये आ गई इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो एक कूलाम आवेश का मतलब कितने electron होते हैं, इतने, छः दशमलव पच्चीस गुणे दस की पावर अट्ठारह, इतने electron होते हैं। ये आपका सही आंसर। अगर चालक पर ऋणावेश होगा तो इतने इलेक्ट्रॉनों की आएगी अधिकता, अगर ऋणावेश होगा तो अधिकता आएगी, और अगर धनावेश होगा तो कमी आएगी। तो ये वीडियो कैसा लगा, ये सवाल आपको कैसा लगा, आप बार बार वीडियो को देख कर सक देख सकते हैं प्ले करके, और इसे नोट कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, सन 2010 में पूछा गया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए। धन्यवाद।
Yes.